इंडिया गठबंधन में सीटों का फॉर्मूला अभी तक सुलझता नहीं दिख रहा है। जेडीयू जहां 16 सीटों की डिमांड कर दी है, वहीं कांग्रेस भी 7-8 सीट का डिमांड कर रही है। वैसी स्थिति में लेफ्ट पार्टी को क्या उनका हक मिलेगा? हमारे साथ महानंद सिंह है। सर, अभी तक सीट का फॉर्मूला सुलझ नहीं पाया है, क्या कितनी तैयारी है और कितनी सीटों पर आप लोग डिमांड लगातार कर रहे हैं? क्योंकि
देखिए, ये समस्या सुलझ जाएगा और मैं समझता हूँ कि बहुत जल्दी ही इस मामला सामने आ जाएगा। और अभी जो देश के सामने जो भारी संकट है, देश को बचाने का सवाल है, लोकतंत्र बचाने का सवाल है, संविधान बचाने का सवाल है, और इस लोकतंत्र संविधान बचाने के मामले में जो ज़मीनी स्तर से लेकर के सैद्धांतिक तौर पर लेफ्ट का जो अहम भूमिका रही है, उस भूमिका के हिसाब से इंडिया गठबंधन को ये बात को समझना है कि लेफ्ट की भूमिका कम नहीं है। सबसे वफादार और सबसे ईमानदारी के तौर पर काम करने वाला लेफ्ट जो है इंडिया गठबंधन में मुस्तैदी के साथ रहेगा। और मैं समझता हूँ कि उस हिसाब से इंडिया गठबंधन में लेफ्ट की भूमिका भूमिका और भागीदारी होनी चाहिए। अभी महागठबंधन में हम लोग जो हैं सोलह विधायक हैं, इन सोलह विधायक के लिए किसी तरह से जासूसी करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है कि <laughs> ये कहाँ जा रहे हैं कहाँ नहीं जा रहे हैं। लेकिन जहाँ इनके मारामारी और ये सब जो चल रहा है, वहीं पर ये सब ज़्यादा चिंता है कि वो बचेंगे कि रहेंगे कि नहीं रहेंगे। हम लोग जहाँ रहेंगे वो देश के बचाने के लिए रहेंगे। इसलिए इंडिया गठबंधन में जो बड़े नेता लोग हैं, बड़े पार्टी के लोग हैं, उनको हृदय विशाल करना होगा ताकि यहाँ बेहतर गठबंधन हो और उसको करारा चोट दिया जा सके।
लगता है आपको कमज़ोर समझने की कोशिश की जा रही है?
कमज़ोर समझने की कोशिश ऐसे उस हिसाब से देखिएगा कि ज़मीनी स्तर पर तो हम लोग बहुत ही मजबूत हैं और लेजिस्लेटिव हिसाब से थोड़ा सा कमज़ोर तो माना जाता है, लेकिन सबसे कमज़ोर होने के बावजूद भी, सोलह संख्या में होने के बावजूद भी हम लोग ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहे।
क्या संख्या रहेगी? संख्या कुछ है?
अभी तो ये कहना मुश्किल है कि वो सब लोग बड़े
लेकिन लेकिन चर्चा है कि दो से तीन सीट पर जो है, दो या तीन सीट जो है वो लेफ्ट को मिल सकती है।
देखिए, लेफ्ट को ज़्यादा मिले तो ज़्यादा ठीक रहेगा, काहे कि लेफ्ट ज़्यादा जीत के जाएगा तो लेफ्ट के ज़्यादा जीत के जाने से आप समझ सकते हैं कि लोकसभा में भी अपनी भूमिका ज़्यादा रहेगी। और हाँ, बड़ा दिल दिखाना पड़ेगा और बड़ा दिल दिखाने के बाद ही ये संभव है, ताकि उनको ये समझना होगा कि हमारे लिए सबसे बेहतर संगतिया कौन है, हमारे लिए सबसे बेहतर दोस्त कौन है।
आपको लगता है कि बड़ा दिल दिखाना होगा बड़े दलों को? बड़ा किसको समझना होगा? लालू जी को समझना होगा, नीतीश जी को समझना होगा?
हाँ, इंडिया गठबंधन में सबसे बड़े दल वाले लोग हैं, उन लोगों को समझना होगा।
मैंने आप लोग लालू जी से बात करेंगे पहले, लालू, क्योंकि जेडीयू ने तो क्लियर कर दिया कि सोलह जो सीटिंग है उस पर कोई बात नहीं होगी, बाकी आप लोग अपना बात करें।
हाँ हाँ, वो तो हमारे दल के जो लीडर हैं वो लोग जो इस मामले में जो बात करने के लिए जो ये हैं वो बात करेंगे।
बिल्कुल महानंद सिंह हैं जो लेफ्ट के विधायक हैं और साफ तौर पे कह रहे हैं कि बड़े दलों को बड़ा दल दिखाना होगा, गठबंधन में सभी की अपनी अपनी महत्ता होती है, वैसी स्थिति में लेफ्ट को कम नहीं आंकनी चाहिए। अनिश कुमार, kashish news, पटना।